IPL 2019 क्रिस गेलिक और बड़ा रिकॉर्ड बनाने के करीब कोई भी विदेशी बल्ले बाज नहीं कर पाया ऐसा IPL के 12 हुए सीजन का आगाज 23 मार्च से हो चुका है इसी के साथ IPL के जर्य कई खिलाडी एक बार फिर चर्चा में आने वाले है एक बार फिर लोगों को चौकों और चौकों की बरसात की होनी शुरू हो चुकी है बतादें की 12 में संसकरण के अब तक 3 मुकाबले हो चुके हैं और 4 था मुकाबला आज यानी 25 मार्च को राजिस्थान रोयल्स और किंग सिलेवन पंजाब के बीच जैकूर के सवाई मान सिंह स्टेडियम में रात 8 बजे से होने वाला है राजिस्थान रोयल्स स्टीवन स्मित की वापसी से काफी उतसाहित हैं दूसरी तरफ पंजाब के टीम भी जीत के साथ लेकी शुरुआत करना चाहेगी पंजाब के विस्पोटक बल्लेबाज और युनिवर्सल बॉस क्रिस गेल के पासे इस मुकाबले में बड़ा रिकॉड बनाने का मौका होगा इस मुकाबले में 6 रन बनाते ही गेल आईपी एल में अपने 4000 रन पूरे कर लेंगे अब तक सिर्फ एक ही विदेशी बल्लेबाज ये कारनामा कर पाया है ये विदेशी बल्लेबाज हैं डेविड वॉनर जिनके नाम 400099 रन दर्ज हैं इसके अलावा अगर गेल 8 चके मारने में सपल होते हैं तो आईपी एल में उनके 300 चके पूरे हो जाएंगे उनके अलावा इस टूर्नामेंट में किसी बल्लेबाज ने दूसरा उप चके भी नहीं मारे हैं रॉयल चालेंजर्स बैंगलोर के एबीडी विलियल्स 187 चकों के साथ इस लिस्ट में दूसरे नमबर पर है